अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, आज हमने बनाई है यहाँ पर chicken haleem और ये बहुत डिलीशियस बनती है, बहुत अच्छी होती है और झटपट बन जाती है। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। ये सारे स्पाइसेस और इंग्रेडिएंट्स मैंने साथ रख दिए हैं ताकि आपको समझने में आसानी हो जाए। चलते हैं। ये सबसे पहले हमने लेने हैं यहाँ पर होल व्हीट गंदम एक पाव, ठीक है। ये एक पाव आपको गंदम चाहिए साबुत। ये देखिए, ये हमने गंदम ले ली। इसी के साथ हम Jau लेंगे आधा पाव, ठीक है। ये आधा पाव Jau आ गई, ये भी साबुत। और हमने लेने हैं Chane ki daal एक पाव, ये Chane ki daal एक पाव और Mung ki daal आधा पाव। जितनी आपने गंदम लेनी है उतनी ही आपने Chane ki daal लेनी है और जितनी Jau लेनी है उतनी ही Mung ki daal आप ऐड करेंगे, ठीक है। ये हमारे पास सारे ग्रेन्स आ गए। इसके अब हम चलते हैं स्पाइसेस की तरफ, जो हमने स्पाइसेस डालने हैं। ये हमारे पास रेड Chilli powder है, लाल मिर्च five tablespoon, five tablespoon लाल मिर्च पाउडर। Haldi powder चाहिए आपको 3 tablespoon भर के, Haldi powder 3 tablespoon और 2 tablespoon हमारे पास ये Salt है। आप चाहें तो टेस्ट के हिसाब से और भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। ये Sabut garam masala है हमारे पास, इसमें बड़ी इलायची, दालचीनी, लौंग, काले मिर्च, ज़ीरा और तेज़पात, ठीक है। ये मैंने सब एक जगह करके रख दिया है, ठीक है। ये आ गया आपके पास Garam masala, Sabut garam masala. और ये हमने 2 प्याज लिए हैं, इनको कट कर लिया है, इसको हम फ्राई करेंगे। और हमारे पास ये 1 किलो Chicken है, ठीक है। ये बोनलेस Chicken है, 1 किलो, हार्ट शेप वाला। देखिए, ये देखिए, ये सारे स्पाइसेस हमने रख दिए हैं एक जगह। ये और ये Chicken जो है ना, ये मैं ख़ुद कट करूँगी और इसको बड़े बड़े डाइसेस में कट कर लेना है। ये देखिए, मैंने इसको बड़े बड़े डाइसेस में कट कर लिया है। इसी के साथ हमने लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है 4 tablespoon. ये हमने अपनी दालों को भिगो के और चूल्हे पे चढ़ा दिया है, ठीक है। अब हम एक पैन में आधा कप हम ऑयल डाल रहे हैं, इसी में हम अपनी प्याज डाल देंगे और उसको फ्राई करेंगे। इसको लाल होने तक आप अच्छे से फ्राई होने देंगे, ठीक है। ये देखिए, और इसको अच्छे से चम्मच चम्मच चलाएं, मिक्स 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 करें। ये देखिए, ये थोड़ी से इसमें कलर आ गया है। ये देखिए, अब ये देखिए बिल्कुल हो गई है हमारी प्याज। इसमें हम Sabut garam masala ऐड कर देंगे और थोड़ा सा इसको फ्राई करेंगे। उसके बाद हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे और उसको मिक्स करेंगे। इसके बाद Haldi powder, लाल मिर्च पाउडर, नमक, ये तीनों चीज़ें हमने डालनी है और मिक्स करना है। थोड़ा सा पानी डालेंगे हम इसमें फिर मिक्स करेंगे। इसी तरह हमने दो तीन दफ़ा पानी डाल के मिक्स करना है और आपका मसाला जब भुन जाए अच्छे से, आप देखें मिर्च कच्ची नहीं रही है तो अब हम इसमें चिकन ऐड करेंगे, ठीक है। ये चिकन ऐड करना है आपने और अभी इस वक्त कोई पानी नहीं डालना, इसको अच्छे से मिक्स करना है एंड कवर करके आपने इसको छोड़ देना है। फिर ये देखिए मैंने कवर कर दिया। फिर थोड़े टाइम बाद आप इसको मिक्स करेंगे, हिलाएंगे और फिर इसमें थोड़ा और पानी डाल के इसको छोड़ देंगे। अभी देखें मैंने दालों में मूंग की दाल ऐड नहीं करी थी क्योंकि थोड़ा सा वो डन हो जाए फिर मूंग की दाल ऐड करूँगी। ये देखें हमारी दालें बिल्कुल गल गई हैं। मूंग की दाल मैंने इसमें डाल दी थी, अच्छे से ये गल गई हैं, दाना फट गया है और मैं अब इसको बीट कर रही हूँ, बिल्कुल अच्छे से पीस लूँगी, ठीक है। ये देखें अच्छे से आप इसको पीस लीजिए। ये देखिए बिल्कुल देखें पिसता हुआ आ गया है। ये देखें ये इस फॉर्म में आ जाएगा। और अब हम कोरमा चेक करते हैं, कोरमा भी ऑलमोस्ट डन होता हुआ आ गया है। तो हम इसमें Jaiphal javitri का पाउडर ऐड करेंगे, ठीक है। वन टीस्पून हम इसमें Jaiphal javitri का पाउडर ऐड करेंगे, ठीक है। और इसको पिसी हुई Jaiphal javitri मिक्स कर लेंगे, थोड़ी देर पकने देंगे एंड then हमारा कोरमा रेडी है। अब इसमें हल्का सा भी स्पून मारेंगे तो ये बिल्कुल गोश्त इतना गल जाना चाहिए कि खुद ही टूट जाए, ठीक है। ये अच्छे से हम मैश कर लेंगे इसको और अपनी पिसी हुई दाल में जो हमने अभी पिसी है उसमें ऐड कर देंगे, ठीक है। इसको हमने डाल दिया और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, हम स्पून से अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए इसको चलाएं, इसमें अच्छा सा कलर आ जाएगा और ये सब चीज़ें एक साथ मिक्सअप हो जाएं तो हम थोड़ा सा बीटा इसमें भी चलाएंगे अगर हमें थोड़ा चंकी लग रहा है, ठीक है। ये देखिए अब इसमें मैंने Sabut garam masala ऐड कर रहा था, मैंने दाल तेज़पात उठा लिया था क्योंकि वो पिसने में थोड़ा अच्छा नहीं लगता। अब यहाँ मैंने Garam masala ऐड करा है 2 tablespoon पिसा हुआ Garam masala और 2 tablespoon Chat masala. ये लास्ट में, बिल्कुल लास्ट में आप लोगों ने ऐड करना है, जल्दी कर देंगे तो उसका हलीम का थोड़ा कलर चेंज हो जाता है। ये मैं थोड़ा सा बीट और कर रही हूँ, मुझे थोड़ा सा लग रहा था कि रेशा ज़्यादा है, ठीक है। ये देखिए ये आपकी हलीम बिल्कुल डन है और थोड़ी थिक लग रही है तो आप गर्म पानी करके इसमें थोड़ा ऐड कर सकते हैं। ये मैंने 2 ग्लास पानी ऐड करा था, मुझे थोड़ी सी थिक लग रही थी, ठीक है। और यहाँ पर मैंने अब इस पे तड़का लगाने के लिए प्याज फ्राई करिए। यहाँ मैंने 2 प्याज ली थी, half cup oil में मैंने 2 प्याज फ्राई करी हैं, इस पे तड़का लगा देंगे और ये आप मिक्स करेंगे। आपकी मज़ेदार सी हलीम रेडी है। सच में बहुत अच्छी बनी थी, आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। और Chicken haleem को थोड़ा स्पाइसी बनाते हैं तो बहुत अच्छी रहती है, फीकी फीकी अच्छी नहीं लगती है, ठीक है। अब हम इसको इसके ऊपर हरा मसाला डाल रहे हैं। ये देखिए, ज़बरदस्त सी आपकी हलीम रेडी हो गई है। बहुत थिक बनी थी, बहुत बहुत पतली नहीं थी, अच्छी बनी थी, ठीक है, और स्पाइसी भी बनी थी, ठीक है। ये देखें, ज़बरदस्त सी आपकी हलीम रेडी है और बहुत Quick recipe है, आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़। Like share subscribe my channel.